अब आप अपने कख्षा में आप सब देखा फिर से स्वागर करते हैं आज 3 अप्राइल 2020 दिन शुक्रवार हैं बच्चों हमने अपने पिछली कख्षा में भाशा तथा उसके रूपों के बारे में जाना क्या आपको पता हैं हमारे देश की राष्ट्य भाशा क्या है हमारे देश की राष्ट्य भाशा है हिंदी क्योंकि हमारे देश के अधिगांश भागों में हिंदी का सबसे ज्यादा किया जाता है यह हंधी वाशा सबसे अधिक बोले जाती है इसलें हमारे देश की राष्कटर वाशा क्या है हिंधी चलिए अब हम चल पहिं अपनी के तरफ और आज हम सिखें गए लेपी के बारे में यहीं क्या होती है हा कि देखिए आप सब्सकाइटेदिड और proportion नीचे लिखे हैं मैंने अ-म-ल-कुछ वर्ण अंग्रेजी ए-म-ल-क और पंजाबी भाशा के नीचे उ-अ-ई-व-ल वर्ण लिखे हैं। इस ऐसा मैंने क्यों किया हैं देखिए हिंदी भाशा को लिखने के लिए इन सभी वर्णों का प्रयोग किया जाता हैं। हमें कुछ निच्चित वर्ण दिये रहे हैं निच्चित चिन दिये रहे हैं। उसी परकार अंग्रेजी भाशा को लिखने के लिए ए-म-ल-क बहुत सारे ऐसे ही अलफबेट्स मिले हैं। उसके बाद पंजाबी, पंजाबी भाषा को लिखने के लिए भी हमें कुछ निश्चित चिन मिले, इन ही निश्चित चिनों को इन भाषा की लिपी कहते हैं, यह हम कहा सकते हैं कि किसी भाषा को लिखने के लिए हमें कुछ चिन निश्चित दिये होते हैं, उन ही चिनों को उस भाषा की लेपी कहा जाता है, ठीक है, हमारे देश में बहुत सारी भाषाइं बोली जाती है, और उन सभी भाषाओं की लेपी भी अलग-अलग होती है, ठीक है, देखे, हिंदी भाषा, हिंदी भाषा की लेपी क्या है, हिंदी भाषा की लेपी देवनागरी होती है, उस इसी प्रकार सभी वाशाओं के लिए भी अलग अलग होती है ठीक है इसके बाद हम चलते हैं व्याकरण की तरफ हम चलते हैं व्याकरण की तरफ व्याकरण क्या होती है व्याकरण सब लोग हम क्यों करते हैं ठीक है व्याकरण चलिए अब फिर आप बोड की तरफ बहुत ध्यान से देखेंगे मैं यहाँ पर दो वाग्या लेत रही हूँ पहला वाग्या है रानी नाच रहा है दूसरा वाग्या है अब आप मेरे साथ इन वाख्यों को दो राएंगे पहला वाख्य है रानी नाच रहा है दानी नाच रहा है क्या है यह वाख्या सही है आप इसको बोल कर देखें क्या यह वाख्य सही है नहीं रानी नाच रहा है यहाँ पर रहा शब्द का प्रयोग गलत है यहाँ पर राहा शब्द का प्रयोग गलत है क्या आएगा रानी नाच रही है क्योंकि हम इस लिंग के साथ हमेशा एक ही मात्रा का प्रयोग करते हैं ठीक है दूसरा वाक्य है मोहन खेलने गई मोहन खेलने गई इसमें क्या गलत है इसमें यहाँ पर गई नहीं आएगा यहाँ पर क्या आएगा मोहन खेलने गया मोहन खेलने गया हमें कैसे पता लगा कि यहाँ पर यह गलती है हमें यहाँ पता लगा है व्याकरन के अधार को व्याकरन हमें भाषा को शुद बोलना, शुद लिखना तथा शुद पढ़ना सिखाते हैं व्याकरन के याधार पर हम भाषा को शुद रूप से पढ़ना, शुद रूप से लिखना तथा शुद रूप से बोलना सिखते हैं ठीक है, तो आज हमने क्या सिख्या हैं भाशा की लिपी और व्याकरन के बारे में आशा करती हूं कि आज का यह पाट आपको अच्छे घ्राइस समझने आ गया अब बारी हैं ग्रहका लिपए आपको क्या करना है किने भी पाट भाशाओं की लिपी को याद करना है और सभी माता पिता से मेरा अनरोध है कि आप अपनी बच्चे को कुछ पांच अशुद वाकें शुद करने के लिए दीजिए इसे के साथ ही मैं अपनी कक्षा को समाप करती हूँ अपनी नहीं कक्षा में मैं आपसे फिर मिलूंगी धन्यवान